दोस्तों, ये कहानी एक गुरुकुल की है, जहां एक शिष्य ने जब शिक्षा पूरी की तो गुरु ने उसे एक दर्पण दिया जिसमें सामने वाले के मन में क्या चल रहा है वह दिख जाता था। शिष्य ने पहला प्रयोग अपने गुरु पर ही कर दिया। गुरु की तरफ दर्पण किया तो गुरु में अवगुण दिखाई दिए, बुराइयां बची हुई थी, उसका भरोसा उठ गया। बाहर निकला तो उसे एक दोस्त मिला, उसने दोस्त के सामने किया तो दोस्त के मन में भी बुराइयां दिखी। उसे लगा कि दुनिया डबल स्टैंडर्ड में है, लोग कहते क्या है होते क्या है। एक रिश्तेदार मिला तो उसे उसमें भी बुराइयां दिखी। उसने सोचा कि माँ बाप में तो कोई बुराई नहीं होगी, तो उसने ऐसा सोचते हुए अपने पापा के सामने जब दर्पण किया तो पापा में भी कमियां नजर आई और इसी तरह मम्मी में भी। निराश होकर उसने दर्पण गुरुकुल में वापस कर दिया और अपने गुरु से बोला कि लोग डबल स्टैंडर्ड भरी जिंदगी जीते हैं। तब गुरु ने वह दर्पण शिष्य की तरफ घुमा दिया और कहा कि अपने आप की तरफ देखो। शिष्य ने देखा तो उसके मन में काम, क्रोध, मोह, लोभ जैसी बुराइयां भरी हुई थी। तब गुरु ने कहा कि यह दर्पण इसलिए दिया था कि तुम अपनी बुराइयों को देखो और उन्हें दूर करने का प्रयत्न करो, लेकिन तुमने भी वही किया जो दुनिया करती है। दूसरों की बुराइयां देखते हैं और अपने अंदर देखना बंद कर देते हैं। दोस्तों, दूसरों की बजाय अपनी बुराइयों की तरफ ध्यान देना शुरू करें और कोशिश करें कि जो बुराइयां आप में हैं वो दूर हो जाए। और मेरी बात अच्छी लगे तो लाइक शेयर करके मेरा हौसला बढ़ाइएगा और अगर आप नए आए हैं तो हमारे परिवार के साथ में जुड़ जाइएगा। आप सभी का धन्यवाद।